आज जो है हम लोग जियो सी का फिप्थ लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं और हम लोगों ने जियो आज स्टार्ट कर रहे हैं अब तक हमारे तीन चार लेक्चर्स रिकॉर्ड हो चुके हैं और यह जो लेक्चर्स रिकॉर्ड हुए हैं यह आपके ऑनलाइन मिल जाएंगे आपको वीडियो ठीक है ना उस पर मिल जाएंगे जाके अब यू देख हो चुना में ठीक है ना सारे हो चुके हैं हम उसी लेक्चर्स के आगे स्टार्ट करने जा रहे हैं आज हम लोगों ने अभी तक पढ़ दिया जाके हम स्टार्ट कर चुके हैं जाके और हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अब जी ओसी में हम लोगों ने इंडेक्टिव एट के बारे में पढ़ा उसके अप्लिकेशन के बारे में पढ़ा एस्टिक स्ट्रेंद बेसिक स्ट्रेंद इन सभी के बारे जो हम लोगों ने बच्चो स्टार्ट किया जाके कि लास्ट क्लास में जो था हम लोगों ने पढ़ाता जाके जिए रेजोनेंस एफेक्ट में प्लस M और माइनस M एफेक्ट ये कौन-कौन से ग्रूप होते हैं आज हम ये डिसकस करने जा रहे हैं कि अगर हमारे पास प्लस M और माइनस M गुरूप बेंजीन रिंग पर अगर लगते हैं तो ये किस तरह से एफेक्ट गालते हैं जाके इस्टार्ट करते हैं हम लोग बेटा हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा रखा हुआ है रेजोनेंस एफेक्ट हम आज पढ़ने जा रहे हैं रेजोनेंस एफेक्ट के बारे में क्या डिसकस करने जा रहे हैं ये इत्राइब्स का होता है बच्चों, ठीक है ना, कितने टाइप का होता है बटा, two types का होता है, बाकी detail हम बटा, इसके आगे के lectures में discuss कर चुके हैं, जिसके video अब लेवल हैं आपके पास, ठीक है ना, two types में मैं उसके आगे पढ़ा रहा हूं जाके, two types के lectures में हम लोगों ने क्या देखा बटा first में देखा जाके मेरे पास, एक आता है मेरे पास plus M effect, ठीक है ना, resonance effect is also known as, resonance effect is also known as mesomeric effect, इसको mesomeric effect भी कहा जाता है जाके, ठीक है ठीक है ना, तो plus M effect कहा जाए या plus R effect कहा जाए, दोनों का meaning एक हो गया ठीक है ना, अब देखो क्या होता है, पहले plus M effect का मैंने बात करी जाके, तो plus M effect क्या होते हैं, ये सभी बेटा electron donating group होते हैं, जितने भी electron donating group होंगे, वो सभी plus M effect show करेंगे, और इन में अगर order देखा है, तो सबसे अधिक अगर किसी का है, तो वो है CH2 minus का, CH2 minus के बाद बिटा आता है, प्लस M में NH minus का, इसके बाद आता है बिट्रो, O minus का, इसके बाद आता है, neutral molecules का आएगा, NH2, then NR2, then OH, then OR, और लास्ट में बिटा, हैलोजन के बारे में आएगा, ठीक, यह हो गया बारे बाद, प्लस M, Similarly, अगर हम बात करे जाके, second में, तो हम लोग लिखेंगे, minus M effect, minus M effect, यह क्या हो गया, electron withdrawing group, ठेक है ना, अब electron withdrawing power देखी जाए, तो सबसे अधीक देखी गई है, PR3+, में बच्चों, इसके बाद आता है, NO2 का नमबर, इसके बाद नमबर आता है, CN का नमबर, इसके बाद बच्चों, नमबर आता है, CHO का, इसके बाद नमबर आता है, बच्चों, COOH का, and then आता है, बच्चों, SO3 H का, ये किसका हो गया, electron withdrawing group का ये order हो गया जाके, plus M effect और minus M effect, यानि इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, plus R effect भी कह सकते हैं बच्चों, और इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, minus R effect भी कह सकते हैं, मीजोमेरिक effect जो होता है, इसी को resonance effect भी कहते हैं, तो हमारे पास क्या होगा, कि मीजोमेरिक effect है क्या, उसके बाद इसको classify किया गया है, और ये दो प्रकार का होता है, एक होता है plus M effect और एक होता है minus M effect, plus M effect के अगर में बात करता हूँ, तो ये electron donating group पे आता जागा, और electron donation सबसे यदिक किस पर कौन कर सकता है, तो वो CH2 minus, ये मैंने order लिखा हुआ है, किसका plus M group का, minus CH2 group, then NH group, then O minus, then NH2, then NR2, then OH, then OR, then halogen, और अगर मैं minus M की बात करता हूँ, बच्चो, तो क्या होगा, PR3 plus होगा, फिर NO2 का होगा, फिर CN होगा, फिर CHO होगा, फिर COH group होगा, फिर SO3H group होगा जाके, ठीक है ना, तो ये हुआ, अब मैं इन, इन में से किसी A group का, और इन में से किसी A group का order, benzene ring में कैसे effect डालता है, स्क्रीन स्क्रीन सॉट ले लिया होगा, अब मैं इसको discuss करने जा रहा हूँ, benzene ring पर, देखो, पहली बात, मैं benzene के बारे में कुछ चीज़े आपको बताता हूँ, ठीक है ना, फिर इस effect का application part समझ गयाएगा, जितनी भी species हैं, जितनी भी species हैं, अगर उन species में, especially carbon-carbon में, अगर double bond या triple bond पाया जाता है, बच्चों, तो ये double bond या triple bond के बनने में, एक sigma और बागी जो भी number बढ़ रहे हैं, bonds में, वो pi bond बन जाते हैं, pi bond जो होते हैं, वो कैसे बनते हैं, वो lateral overlapping से बनते हैं, lateral overlapping का मदलब क्या होता है, ये मेरा nucleus रहा, और nucleus से, जो lateral overlapping है, उसमें क्या होगा, जो electron density है, जहाँ overlapping होरी, वो nucleus से दूर होते हैं जाके, इसलिए nucleus का force of attraction इन pi electron पर कम हो जाता है, अगर pi electron पर nucleus का force of attraction कम हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएंगे, आसानी से break हो सकते हैं, और जो electron आसानी से break हो जाते हैं, loosely bonded electrons होते हैं, उनकी वज़े से उस system में electron density बढ़ जाती है, हम सीधा conclusion पर पहुचें, तो conclusion पर क्या आता है, कि अगर कहीं carbon-carbon के बीच में एक भी pi bond पाया जाता है, तो ऐसी species को हम लोग electron rich species consider करते हैं, अगर carbon-carbon की बीच में एक भी pi bond पाया जाता है, तो ऐसी species कोब लोग electron rich species consider करते हैं और अगर ये electron rich species है बेटा तो ये क्या हो जाएंगे जाके behave करेंगे as a nucleophile, क्यों होंगी यानि बेंजिन नहीं मेरी कैसी होगी, nucleophilic nature की हो गई, तो अब इस पर attack कौन करेगा बच्चों, इस पर attack करेगा electrophile, अगर ये nucleophile है तो attack करने कौन आएगा, कोई electrophile आएगा, electrophiles यानि इलेक्ट्रो फिलस दो वर्ड से मिल्के बना है, electron पर negative charge, philus का मतलब affection, जिनका affection, जिनका attraction किसकी तरफ हो, electron हो के तरफ, तो उन पर क्या charge होगा बच्चों, उस पर हैं positively charged होंगे, वो क्या होंगे, electron deficient species होंग क्यों attack करेंगे, क्योंकि nucleophile, electron rich species होते हैं, बेंजीन तुम्हारी nucleophilic natures की है, तो क्या हो जाएगा, बेंजीन रिंग में अगर हम बात करते हैं, बेटा, in ऑर आएगा, निम्हारी निअ के तक रिप से एंगों में तकिताant, circuit हो स्टेटों में तक सव तक कि तक प्लस काम तक्य में तक्या बात면 is прек this is electron rich molecule, this is electron rich molecule and it behave as nucleo files, it behave as a nucleo files, it behave as a nucleo files, this nucleo files behave, which is benzenerings, this is the first point that I discussed about benzenerings. अब हम सेकेंड पॉइंट बताने जा रहें और यह चीजे तुम लोग को पता होंगी, ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी अगर किसी स्टुडेंट्स को नहीं पता है, तो मेरी एडूटी बनती ही मैं उसको यह चीजे बता करके चलू, पहले सी स्टार्टिंग करके चलू, benzenerings है और इस benzenerings पर कोई group लगा हुआ है, इस benzenerings पर कोई group लगा हुआ है, तो मैं क्या करता हूँ, इस group को first position दे देता हूँ, इसको second दे देता हूँ, इसको third दे देता हूँ, इसको fourth, इसको fifth और इसको six दे देता हूँ, ठीक, इस group के first atom के respect में यह वाली position और यह वाली position, दोनों equivalent position है, इन positions को क्या कहा गया है, one किसको, one comma two and one comma six, इन position को हम लोग क्या बोलते हैं, आपको पता होगा, हम लोग क्या कहते हैं, आर्थो positions, ठीक, similarly one three and one five position same होगई, one three and one five position होगई, और in positions को बच्चों हम लोग क्या बोलेंगे, meta position और one four positions को हम लोग क्या बोलेंगे जा के बच्चों, para position, ठीक है ना, तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, O, Arthro, इसको क्या लिखेंगे M, Meta, इसके लिए क्या लिखेंगे P, Parapositions हो जाएंगे, यह हमें notification पता होना चाहिए, एक तो क्या हुआ, पहला point क्या हुआ कि बेंजिन रिंग जो होती है, उसमें तीन पाई बॉंड पाई जाती है, जिसकी वज़े से यह नुकलोफिलिक आठ्म सकथा है, थर्ड में लग फोर्थ सकस्क्ता है, फिफ पे लग सकता है, इस फिप लग सकता है, गेर सिकेंट या 6 पर लगता है, इन दोनों एक्टम पर लगता इस ग्रूप के रिसक्ट में इस पोजिशन को लोग क्या कहते हैं बैanu Arthro, और अगर इसके रिसक्त में विक पुजिचन पर लगता है इस पुजिचन को मोणों क्या कहेंगे मैटार्योट और अगर फोल्थ पुजिचन पर लगता । उस पुजिचन को लोग क्या कहते है पैरा यह हमारे पास स्वाइन रिंक कुछ इंफोरमेशन थी आप इसका एक स्क्रीन सोड लिजे फिर आम लोग आगे बढ़ते हैं अब आप देखो पहला केस लेके चलते बेटा जब हमारी बेंजीन रिंग पर प्लस M या जिसे आप लोग प्लस R ग्रुप लगा हुआ है तो बेंजीन रिंग पर इन ग्रुप के लग जाने से क्या चेंज आता है उसको मैं देखने जा रहा हूँ ये रहा मेरे पास बेंजीन रिंग मैं कोई ऐसा ग्रुप लगाऊंगा जो की कैसा नेचर में प्लस M मैंने क्या लगा दिया बच्चो NH2 ग्रुप लगा दिया और नाइट्रोजन पे क्या है लोग पेर आफ इलेक्ट्रोन ये मेरे पास एक स्टक्चर हो गया बेंजीन रिंग और उस पे NH2 ग्रुप लगा क्योंकि नाइट्रोजन पे लोग पेर आफ इलेक्ट्रोन है इलेक्ट्रोन रिच स्टक्चीज है इट बिहेव एज प्लस M ग्रुप ये किस तरह से बच्चो बिहेव करेगी प्लस M मैं प्लस M लुकूं या प्लस R लुकूं एक ही चीज़े मैं बार-बार अब दोनों चीज़े नहीं लिकूंगा मैंने एक बार लिख दिया प्लस M गुरुप की में बात कर रहा हूँ अब देखो बेटा लोन पेर, सिंगिल बॉंड, डबल बॉंड मैंने बताया था लास्ट लेक्चर में कैसे हमनों डिसाइड करेंगे कि कहां रेजुनेंस हो रहा है रेजुनेंस वहाँ पर होता है जहाँ पर कॉंजुगेशन पाया जाता है कॉंजुगेशन की कंडिशन क्या है कि जिस एटम पे लोन पेर अगर वो सिंगिल बॉंड और दूसरे आटम से यानि पाई बॉंड का फार्मेशन करते है अब अगर यहाँ पर पाई बॉंड बनेगा इस कार्बॉन और नाइट्रोजन की बीच में तो कार्बन के नंबरा बॉंड बढ़ जाएंगे तो जैसे ही बढ़ेंगे तो यह वाला पाई बॉंड टूट कर इस कार्बन एटम पर बेट जाएगा किस पे इस वाले कार्बन एटम पर बेट जाएगा अब हमारे पास एक नया structure हमें draw करना पड़ेगा चलिया देखते हैं हम लो द़्रॉ करते हैं पहले हम लो एक साइक्लोहेक्जेन का structure बना लिया, अब देखो बेटा, यहाँ पर NH2, अब यह lone pair यहाँ पर आ गए, यानि इसने bond का formation कर दिया, यह हो गया double bond, ठीक है न, ध्यान से देखते चलिएगा, और यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, NH2, nitrogen से lone pair गए है बच्चों, इसलिए हम लिख पर लगाएंगे positive charge, ठीक अब यह bond टूट कर इस atom पर बैड़ गया, इसको negative charge से रिप्रेजेंट किया, क्योंकि पूरा Y bond टूट किया रहा, electron ले किया रहा, इसलिए negative charge, इसके बाद इन वाली bond की position में कोई change नहीं आया है, as it is लिखे जाएंगे, जैसे ही आप देखते हैं कि इस atom पर negative charge आया, आपने क अगर conjugation हो गया, आगर conjugation हो गया, तो resonance होगा, तो क्या होगा, negative charge पाई bond बनाएगा बच्चों, और पाई bond टूट कर इस carbon atom पर जाएगा, ठीक है, हम कैसे याद रखेंगे कि किस पर negative charge गया है, अभी देखना, अब देखो, यहाँ पर और यहाँ पर कोई change नहीं आया, तो प यह चार्ज कैसा है बच्चों, और यह डबूल बांड ऐसा, अब देखो, यह negative charge पाई bond बना रहा है, अच्छी बात है, यह पाई bond बन गया, पाई bond टूट के यहाँ पर, अब यह पाई bond कहाँ टूट के जाएगा, अरे जाएगा, इस पर तो bond बन गया, इसी पर तो shift होगा यानि इसके ठीक next वाले carbon atom पर negative charge लगा देना, बन गया, अब दोखो, अरे यह क्या, यह negative charge, single bond, double bond, यह फिर conjugation में आ गया, जब तक conjugation में आता जाए, आप possible structures ड्रौ करते जाएगा, लेकिन reverse मत मारियेगा बच्चों, आगे बढ़ेंगे, तो negative charge फिर यहाँ पर गया, तो यह इस पर shift हो गया, तेक, अब देखो, फिर एक structure हमने draw किया, चलो, देखें, यह ऐसे ही रहा, यहाँ पर double bond, यहाँ पर नया double bond बना और यहाँ पर negative charge आ गया, तेक, अब देखो, negative charge, single bond, double bond, तो यह negative charge यहाँ पर shift हुआ, और यह pi bond इस nitrogen आटम पर shift हो गया, अब हम लोग क्या देखेंगे, फिर एक structure बनेगा, वो कैसा structure होगा, यह देखो, यहाँ पर इसको हमने, क्योंकि जैसे ही negative charge गया, positive charge वाला charge खतम और उसके loan pair उसको वापस मिल गये, यहाँ पर bond बन गया, यहाँ पर bond बन गया, यहाँ पर bond बन चुका है, अब आपने जितने भी structures बनाएं, इन सभी को हम लोग क्या कहते हैं, resonating structure, one resonating structure, two resonating structure, three or resonating structure, fourth and this one is resonating structure, fifth, five resonating structure हम लोगोने द्रॉआ कहिए, first और fifth resonating structure में क्या देखते हैं, double bond की position change हो चुकी है, कैसे change हुई, केवल delocalization हुआ, किनका, loan pair का और five bond का, अच्छा भी यहाँ resonating structures ड्रॉआ कर लिए, तो क्या हम अब resonance hybrid नहीं बनाएंगे, बिल्कुल बनाएंगे बच्चों, अब हमने क्या किया, cyclohexin, जो bond अपनी position change नही किये हैं, उनको ऐसा ही लिख दो, अब क्या हुआ, देखो, यह single bond double bond में convert हुआ, हर double bond single में, हर single double में गया, यानि मेरे पास क्या आया, कि हर bond कैसा है, partial double bond character रख रहा है, तो हमने हर double single bond को partial double bond करेक्षपना दिया, nitrogen पे बेटा क्या आया है, चार्ज, positive del लिखेंगे, इस atom पर del negative, इस वाले carbon atom पर del negative और इस वाले carbon atom पर del negative, क्या conclusion निकला, conclusion की बात अगर हम करेंगे, तो क्या conclusion निकला, देखो गेटा, अगर benzene ring पर कोई plus M group आता है, electron donating group आता है, तो ये क्या करता है, अगर कोई species electron rich है, तो अगर वो किसी के साथ bond बनाएगा, तो किस के साथ बनाएगा, जिसके पास electron की कमी होगी, यानि इलक्ट्रोफाइल के साथ बनाएगा, बेंजीन रिंग की जो favorable reactions है, वो होती है बाटा, इलक्ट्रोफिलिक substitution reactions, एक point है, यहां लिख देते हैं, in benzene ring, takes place, benzene ring पे कौन सी reaction होती है बटा आसानी से, electrophilic substitution reaction होती है, याने कि इनि में electrophile attack करता है, benzene ring पे कौन attack करेगा बच्चों, electrophile attack करेगा जाके, ठीक है, अब देखो, benzene ring पर electrophile attack करना है, electrophile क्यों attack कर रहा है, क्योंकि benzene ring पर electron density अधिक है, लेकिन हमने क्या देखा, कि अगर पहले से benzene ring पर कोई plus m ग्रुप लग गया, तो इसके आने से electron density अधिक थी, लेकिन plus m ग्रुप के आने से electron density और बढ़ रही है, देखो, electron आ रहे है, electron density और बढ़ रही है, तो जैसे ही plus m ग्रुप आएगा, benzene ring पर इसमें electron density बढ़ जाएगी, तो electron density बढ़ जाने से क्या होगा, ये electrophile को आसानी से attack कर लेगा, electrophile को आसानी से attract कर लेगा, जब आसानी से attract कर लेगा, rate of reaction बढ़ जाएगी, यानि कि plus m ग्रुप के आने से benzene ring पर ring की reactivity बढ़ जाती है, ऐसे group को हम लोग ring activating group कहते हैं, ऐसे group को हम लोग ring activating group कहते हैं जाके, अब देखो ring activating group है, आर हाई electrophile, electrophile attack किसी भी carbon atom पर कर सकता था, electrophile किसी भी carbon atom पर आसानी से attack कर सकता था, लेकिन जब वो attack करने आएगा, तो उसको क्या दिख रहा है, कि अगर हम आर्थो और पैरा position पर जाते हैं, तो यहां पर electron density as compared to meta position अधिक है, तो मुझे बताओ, electrophile कहां जाना पसंद करेगा, जहां पर उसको electron density अधिक मिल रही होगी, तो वो meta पर जाएगा, यह आर्थो पैरा पर जाएगा, तो वो आर्थो पैरा पर जाएगा, तो यह कैसे group हो जाएंगे, आर्थो पैरा directing group, यह कैसे group हो जाएंगे, ring activating group, कौन, plus M group, हमें समझ में आया, मैं इन points को अब लिखने जा रहा हूँ, ठीक है ना, अब देखो second point, in presence of plus M group, electron density density, increases at ortho and wake up, ortho and para position of benzene ring. Hence, electrophile attacks at ortho and para position, इसले, electrophile कहाँ टाएंगे, ortho and para position group, इन group को हम लोग क्या कहेंगे, ortho and para directing group, और क्या कहेंगे, ring activating group, इन group को क्या कहेंगे, बच्चों उपर को बताया, और क्या कहेंगे, इसको, ring activating group, ring activating group, ortho para directing group and ring activating group कहते हैं, ठीक है, मेरी बात समझ में आई ठीक है, बटा ले लिया, चलिया, अब हम second group के बारे में लिखने जा रहे हैं बच्चों, और वो होगा हमारे पास, ध्यान दीजेगा, मैंसी में change कर दे रहा हूं, second minus m और minus r इता है, तो ऐसा कोई group लिया जाए, जिस पर यह चीजे, आती हो जाए, ठीक है, देखो, मैंने क्या लिख लिया, CH double bond O, ठीक, यह देखो, ठीक है, यह हो गया हमारे पास, चलिए, double bond, single bond, double bond, resonance है, conjugation है, resonance होगी जाके, होगा क्या, यह carbon carbon pi bond है, यह carbon oxygen pi bond है, oxygen की electron negativity अधिक, तो pi bond oxygen atom पर shift होने लगेगा, जैसे ही यह pi electron oxygen atom पर shift होगा, इस पे positive charge आएगा, यह positive charge इन pi bonds को अपनी तरफ बाहर की ओर खीचने लगेगे, अब ध्यान दो बेटा, वहाँ NH2 group में लगने से nitrogen के लोन पे ring में आ रहे थे, आ रहे थे, अब direction opposite हो रही, जा रहे है तो अगर हमारे पास CHO group लग जाएगा, अगर मेरे पास CHO group लग जाएगा, जो की nature में कैसा minus M है, तो अगर minus M group लगेगा, तो electron density बढ़ा रहा है ring में या गटा रहा है, यह तो decrease करेगा, बाहर ले जाएगा, decrease कर जाएगा, और देखते हैं, जैसे ही electron density बाहर की ओर गया, यह पाई बांड, यहाँ पर क्या हो गया बच्चो, double bond double up हो गया, और यह double bond कैसा हो गया, CH, single bond O, O पर minus charge, और इस पर charge कैसा आ गया बटा, positive charge आ गया, यहाँ से पाई बांड टूटा, तो इस पर positive charge आ गया, अब अगर positive charge आ गया बच्चो, तो क्या होगा, अब यह positive charge इस पाई ब कैसा हो जाएगा double और ये वाला क्या हो जाएगा फेर से positive charge हो जाएगा उपर वाला group सेम ही रहेगा CH single bond O O P minus charge मेरे बास समझ रहे हो positive charge है बेटा positive charge क्या करेंगे electron भेजेंगे या अपनी तरब ले जाएगे ये तो πाई electronों को अपनी ओर लाते हैं अपनी ओर खीचेंगे जाके तो पाई electron इस ओर खीचेंगे तो यहाँ पर double bond double up होगा इस वाले atom पर अब क्या हैगा positive charge आएगा इस वाले पर क्या हैगा positive charge आएगा अब देखो बेटा उपर वाले group में क्या हुआ CH single bond O O पर माइनस जाएगा क्या situation बने अब यह positive charge फिर इन 5 bonds को तोड़ेगा तो जैसे इस पर जूटेगा इस पर positive charge आएगा यह negative charge इस पर shift हो जाएगा तो मेरे पास यह बन गया और यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे CH double bond O कहीं कोई गरबड़ी तो नहीं कोई गरबड़ी नहीं सब कुछ वैसा ही चल रहा है ठेक है अब इसको क्या लिखोगे बच्चों CH single bond O बिलको सही लिखा अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों इस पर आ गया negative charge यह bond कैसा हो गया partial double बाकि सभी partial double रहेंगे अब देखो यहाँ पर positive charge आया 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 तो क्या होगा अगर ये electronों को withdraw करने लग जाएगा तो क्या होगा electron बाहर की ओड जाएंगे तो electron density क्या होने लगेगी बच्चों कम होने लगेगी यानि in presence of minus m group electron density decreases at कहाँ पर आर्थो पैरा पोजीशन पर क्या कर रहा है डिक्रीज कर रहा है बेंजिन रहेंगी इसलिए इलेक्ट्रोफाइल अब इलेक्ट्रोफाइल कहाँ पर आएगा अगर आर्थो पैरा पोजीशन पर electron density कम हो जाएगी जिस पर electron कम है इलेक्ट्रोफाइल है क्या वहाँ पर अटैक करेगा नहीं कहाँ पर अटैक करेगा मैटा पोजीशन पर करेगा as compared to मैटा पोजीशन ठीक है मैटा पोजीशन पर electron density बढ़ी क्या नहीं बढ़ी कोई बात नहीं तो अब अगर यहाँ पर कम हो पहले से अधिक electron density दिखेगी, जहां पर electron density अधिक होगी, तो आर्थु और पैरा पे अब electron density बच्चों, कम हो चुकी है, इसलिए incoming electrophile, hence incoming electrophile attack at meta position, किस पे आएगा meta position, so these group are known as meta directing group, तो क्या हुए, इन group को क्या कहोगे बच्चों, इनको कहोगे तुम meta directing group, इनके आने से ring में electron density कम होई, जिसकी वज़े से electrophile पहले के, अगर कहीं पर plus M group लगा है, और कहीं पर minus M group लगा है, तो electrophile पहले किस पर जाएगा, जिस पर plus M group लगा है, और जिस पर minus है उस ring की reactivity क्या हो रही है, कम हो रही है, इसलिए इनको क्या कहेंगे, ring deactivating group, इनको क्या कहेंगे, ring deactivating group कहेंगे, कि इनको minus M group को, मेरी बास समझ में आ रही है, सारी चीजे मैंने हर जगे change कर दी, कहीं कोई चीज रहतो नहीं गई, ठीक है, अब बेटा आप इसका screenshot ले सकते हैं, आ ठीक है, ठीक है, आप समझ में आ गया हम, अगर बेंजिन रिंक पर plus M group, अमें इनको को हटा दे रहा हूं है, ठीक, तो बेटा हमने इन दोनों effect का conclusion क्या लिख लेते हैं, एक बार हम लोग फिर इसको लिख लेते हैं, कि अगर बच्चो प्लस M group है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यह कैसा होगा, एर्थो and कैसा होगा, पहरा रिरेक्टिंग्टीं ग्रूप्टो होगा, और क्या होगा, यह रिंग् M group होगा, ठीक, minus M group कैसा होगा, meta directing group होंगे or कैसे होंगे, ring deactivating group होंगे, क्या होंगे, ring deactivating group होंगे, or the co-points next, plus M and minus M effect do not observe as the co-points. at meta position, बड़ा important points है, ठीक है, एक points यह हमारे पास रहा, first point, यह मेरे पास second point रहा, अब देखो, third point, third point क्या होगा, mesomeric effect does not depends on distance, यानि independent of distance होता है, कोई group कितनी दूर जा रहा है, उससे कोई यहाँ पर अंतर नहीं पड़ता है, conjugation होना चाहिए जा किया, पहली बाद, meta positions पर कोई असर नहीं डालता हो, distance कि क्या होता है, independent होता है, कोई distance पर depend नहीं करता है, यह हमारे group, ठीक है, 4th point क्या होगा बच्चो, Electrophilic Substitution Reactions of Benzene, कैसे लिखेंगे, rate of Electrophilic Substitution Reaction of Benzene, is directly proportional to बच्चो, electron donating group, और inversely proportional to electron withdrawing group, अगर electron withdrawing group आएंगे, तो rate of Electrophilic Substitution Reaction का कम होता जाएगा, electron donating group के आने से बढ़ता जाएगा, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, reactivity of Benzene, इसी के लिए कभी कभी आपको ऐसा भी पूछा जाएं, तो भी आप यही चीज लेके चलेंगे, reactivity of Benzene, अगर reactivity of Benzene के बारे में पूछा जाएगा, तो भी आप यही चीज लेके चलेंगे जाके, ठीक है ना, तो भी आप यही चीज लेके चलेंगे, धियान लखेंगे जाके, यह हमारे pause point है, आप screen sword लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं जाके, यहाँ से बेटा resonance effect और mesomeric effect दोनों ही complete हो गाए, resonance effect और mesomeric effect जो था यहाँ से complete हुआ, इसका आपको application part अभी मैं discuss नहीं करने जा रहा हूँ, application part करेंगे, जब मैं hyperconjugation effect को भी पढ़ूंगा, तो hyperconjugation effect और resonance effect दोनों मिला के हम उसके question solve करेंगे, stability पर question देखेंगे, ashtic strength पर देखेंगे और basic strength पर देखेंगे, चलो बच्चों, आते हैं हम लोग, hyperconjugation effect, this is the third effect, first inductive effect, second resonance effect and third hyperconjugation effect, hyperconjugation effect, hyperconjugation effect is also known as, also known as known bond resonance, no bond resonance, इसको हम लोग क्या कहते हैं बटा, no bond resonance भी कहते हैं इसको जाके हम लोग, ठीक है, देखो, hyperconjugation effect के conditions का है, hyperconjugation effect बहुत widely used नहीं होता है, लेकिन जहां पर use होता है, वो हमें पता होना चाहिए जाके, देखो कैसे, अगर हमारे पास, कोई A atom है, कोई A atom है बच्चों, और इसके हमारे पास क्या हो, positive charge हो, या इसके पास क्या हो, free radical हो, या इसके पास क्या हो, double bond हो, इसके पास, जुडा हो, यह किसी B के साद जुडा है, ठीक है, और यहाँ पर क्या है कोई carbon atom, ऐसे नहीं लिखा, देखो मैं carbon की form में लिखता हूँ, जैसे मेरे पास क्या है CH, इस पर क्या लिखा है, team cases है मैं उन में बता देता हूँ सीधा, देखो क्या लिखें लिखा, अगर हमारे पास CH2, positive charge, इस पर, ठीक है न, और hyperconjugation effect is observed in case of only, में लिख दे रहा हूँ, carbo, cation or alkyl, free radical or alkyne, hyperconjugation effect कहां पर देखा जाएगा, carbo, cation पर देखा जाएगा, alkyl, free radicals पर देखा जाएगा, और alkyne पर देखा जाएगा, intine पर देखा जाएगा, कोई carbon है, इस carbon पर positive charge हो सकता है, हो सकता है, इस पर free radical बना हो, हो सकता है, इसके पास double bond भी हो, इस carbon से, इसके ठीक बगल में एक और carbon है, इसके ठीक बगल में एक और carbon है, इसके ठीक बगल वाले carbon को हम लोग क्या कहेंगे, alpha carbon, इसको बेटा हम लोग क्या कहेंगे, alpha carbon atom, इसको क्या कहेंगे, इस alpha carbon atom से क्या लगा होगा, hydrogen atom, तो अगर alpha carbon पर hydrogen लगा है, तो इसको बगल क्या कहेंगे, alpha hydrogen atom, क्या कहते हैं, for hyperconjugation, for hyperconjugation, at least one alpha hydrogen must be present, hyperconjugation के लिए, कम से कम, एक alpha hydrogen तो होना ही चाहिए, ठीक है, यह एक bond है, और एक यह bond है, ठीक है, और यह क्या है, है, alpha carbon, ठीक, यह जो alpha carbon atom है, यह कैसा होगा, SP3 hybridized, यह कैसा होगा, बच्चो, SP3 hybridized होगा, यहाँ पर क्या होता है, होगा है, डटा, कुछ general points है, SP3 P overlapping होता है, SP3 P overlapping होता है, कौन सी होता है, SP3 P overlapping होता है, यह क्या होता है, यह भी, it is a permanent effect, यह भी कैसा है के permanent effect होता है, ठीक है, it does not depend on distance, यह distance पर depend भी नहीं करता है, यह distance पर depend भी नहीं करता है, यह permanent effect है, यह SP3P overlapping होती है जाके, ठीक है न, यह इसके main points है, ठीक है न, तो यह क्या होगे बैटा, इसके main points, अब इसका screen shot दीजिये, फिर हम लोग इसमें आ गया आते हैं, सबी लोगो ने ले लिया होगा screen shot, अब मैं इन में A-K cases को one by one discuss करता हूं, ठीक है, और देखो, first case, CH2, CH3, इस carbon पे positive charge है, इस carbon पे positive charge है, इसको हम क्या करें, इन CH3 को अलग-अलग करके लिख ले दे हैं, यह कौन सा atom बेटा मैंने लिया, this one is alpha carbon, यह क्या है बेटा, alpha carbon atom, ठीक, क्या होता है, इस carbon पे positive charge, एक तो positive charge यह indicate कर रहा है, कि electron deficient है, जैसे ही positive charge आएगा, यह electron को अपनी और लेने के लिए जट पटाएगा, कि फटा-फट मेरे पास electron आजाए, और एक electron निकल जाने की वज़े से positive charge देश्ची बढ़ी, तो electron लेने की tendency बढ़ी, साथ ही साथ, जिस orbiter से गया, वो खाली हो गई, तो इसके लिए favorable conditions बन गई बेटा, इसके लिए favorable conditions बन गई, कि ये क्या करेगा, electronों को अपनी तरफ attract भी करेगा, साथ ही पाई bond भी बनाएगा, तो ऐसी situation में क्या होता है, कि carbon और hydrogen के bond जो होते हैं, वो weak होने लग जाते हैं, और इसकी तरफ attract होने लग जाते हैं, sigma bond, ये sigma bond टूटने लग जाता, ये sp3, ये वाला इसके साथ हुआ, पर P orbital के साथ ये bonding में participate करेगा, hyperconjugation से जो structure बनते हैं, इस process, इस phenomenon को हम लोग hyperconjugation कहने जा रहे हैं, इस से बनने वाले structures को हम लोग hyperconjugating structures कहेंगे, देखें क्या बनेगा, तो अगर यहाँ पर ये बना, तो CH2 double bond C, single bond H, single bond H, hydrogen के electron निकल गए, तो ये यहाँ पर shift हो जाएगा अब carbon carbon में pi bond बनेगा, obviously weak रहेगा जाके, तो ये फिर इसके साथ तूटेगा, तो फिर ये बनेगा जाके, this effect is known as hyperconjugation और इस से बने हुए structures को हम लोग hyperconjugating structures कहेंगे जाके, हमने क्या बना लिया, first hyperconjugating structures draw कर लिया, अच्छा बया ये तूट सकता है, तो क्या ये नहीं तू नहीं तूटेगा, बिल्कुल तूटेगा बच्छों, तो हम लोग इस वाले को अगर break करते हैं, तो देखो मेरे पास क्या होगा, CH2 double bond C, अब ये वाला और ये वाला तो जुडा रहा, ये वाला तूट गया, plus charge हो गया, ये क्या बन गया, ये भी बन गया जाके, क्या hyperconjugating structure अब last वाला बच्छा, क्या ये नहीं तूटेगा, मैं इसको भी तो वेटा hyperconjugating structures कह सकता हूँ, तो इसको अगर मैं first कह दूँगा, तो ये second हो जाएगा, तो ये third हो जाएगा, तो next क्या बनने जा रहा है, देखो ध्यान से, CH2 double bond C, अब ये bond ऐसे रहा, ये वाला bond ऐसे रह और यहाँ पर double bond का formation हो गया, इसको हमने क्या का hyperconjugating structure, fourth number डाल दिया, total कितने structures बन गए जाएके, चार बन गए जाएके, अच्छा ये क्यो बन रहे है number of, क्योंकि हमारे पास alpha hydrogen का number अधिक है, अगर ये दोनों ना होते तो मैं केवाल यही structure ड्रॉप करता, मेरे पास ये ना ह structures बनेंगे, तो आप देख नहीं रहे हैं, क्या हो रहा है, bond टूट रहे है, bond बन रहे हैं, तो energy loss होगी की नहीं होगी, energy loss होने लगेगी, अगर energy loss होगी, तो iron की stability बढ़ेगी की नहीं बढ़ेगी, यानि बढ़ेगी, hyperconjugation भी just like a resonance effect, तो यहाँ पर भी क्या होगा, energy बढ़ हो रहा होगा, वहाँ पर molecule या iron की stability बढ़ जाती है, यह hyperconjugating structures क्या होगे, बनने लग जाएंगे जाके, hyperconjugating structure किस बात पर depend कर रहे हैं, कि मेरे पास कितने alpha hydrogens है, ठीक है, तो यह hyperconjugating structures हो गए हैं, और हमने इसका बना लिया, किसका बनाया, carbocatine का बनाया हुआ है, ठीक ह ठीक, ठीक, तो मेरे पास points क्या आया बच्चों, हैं, as due to hyperconjugation, is stability of ion R molecules increases, okay. Second point as number of alpha hydrogen increases, hyperconjugating structures increases, hence stability increases. stability क्या होगी, increase करने लगेगी, जैसे-जैसे क्या होगे, alpha hydrogen का number बढ़ेगा, alpha hydrogen के number से hyperconjugating structure साधिक बनेंगे, hyperconjugating structure साधिक बनेंगे, तो stability of ions R molecules increase कर जाएगी, यह किसकी वज़े से हो रहा है, hyperconjugation effect से हो रहा है, ठीक. अब अभी आपने देखा hyperconjugating effect होता है, तो C और H का bond टूटने लग जाता है, तो यहानि यहाँ पर क्या होता, होता है, ठीक है, sigma bond break होता है, इसलिए यहाँ पर क्या कहलाता है, sigma pi delocalization, यहाँ पर क्या होता, sigma and pi electrons delocalization takes place, sigma and pi electron delocalization takes place, यहाँ पर क्या होता है, sigma and pi हो जाता है, delocalization takes place होता है, आप इसका एकी screen shot लीजे बच्चों, फिर आगे चलते हैं, ठीक, अभी हम लोगो ने carbocatine में hyperconjugating structures बनाना देखा, अब हम लोगो free radical में hyperconjugating structures draw करना सीखते हैं, ठीक, मेरे पास क्या है बच्चों, CH2C, यहाँ पर dot बना हुआ है, ठीक, अब देखो, इस carbon के पास एक electron है, तो अब इसको bond बनाने के लिए तो केबल एक electron चाहिए, ना, तो क्या होगा, यह electron इस पर आ जाएगा, यह electron इधर आ जाएगा, तो अगर एक एक electron आ गया, तो मेरे पास क्या होगा, पाई bond का formation हो जाएगा, तो क्या होगा, CH2, double bond C, single bond H, single bond H, और यहाँ पर H dot बन जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, H dot, क्योंकि एक electron दो गया, तो hydrogen अपना electron लेके चला गया, तो हम लोग H dot लिख देते हैं उसको, ठीक है ना, similarly क्या होगा, यह वाले के साथ भी यही situation होगी बचों, इस वाले के साथ भी यही situation होगी जाके, यह वाला भी अपना electron दे सकता है, यह वाला भी अपना electron दे सकता है, अगर मैं इन सब की बात करता हूँ, तो मेरे पास क्या होगा, CH2 double bond C single bond H, single bond H, sorry यह वाला लिखा है, तो यह वाले टूटेगा, तो यहाँ पर dot बनेगा, ठीक, ऐसा ही यहाँ पर देखेंगे, क्या देखेंगे, यहाँ पर CH2 double bond C, single bond H, single bond H और यहाँ पर dot बन गया, यह सभी क्या है, यह hyperconjugating structures है, these are hyperconjugating structure first, hyperconjugating structures second, hyperconjugating structure third and hyperconjugating structures are fourth, तो यह हमने किस में बना लिया, यह free radical में, किस में बेटा बनाया, alkyl free radicals, alkyl free radicals में कैसे hyperconjugating structures draw किये जाते हैं, उसके बारे में मैंने तुम्हें यहाँ पर बताया, आप इसका screenshot लीजे बच्चों, फिर आगे चलते हैं. किस में बनाया, Administration, Application stability of ions, first example C H 3 plus C H 2 C H 3 plus C H 2 C H 3 plus C H 2 C C H 3 C H 3 C H 3 plus C H 3 C H 3 C H 3 plus, this is what we have done, now what we have done is in order of stability, when we arrange it, we arrange order of stability, and we arrange तो अगर alpha carbon नहीं है तो alpha hydrogen भी नहीं, no alpha hydrogen इसके पास कोई भी alpha hydrogen नहीं है बच्चो इस कार्वोकटाइन के ठीक बगल वाला ये वाला भी कैसा हुआ alpha carbon ये वाला भी कैसा हुआ alpha carbon जिस carbon पे positive charge उसके ठीक बगल वाले carbon alpha carbon होते हैं तो यहाँ पर 3 और यहाँ पर 3 यानि मेरे पास कितने हो गए बच्चो 6 alpha hydrogen हो गए जाएका है और यहाँ पर आ गए तो यह भी beta alpha carbon है यह भी alpha carbon है यह भी alpha carbon है 3-3 alpha carbon यानि कि मेरे पास अब यहाँ पे 9 alpha hydrogen होंगे और alpha hydrogen का number बढ़ेगा तो hyperconjugating structures बढ़ेगे तो stability भी बढ़ेगी यानि कि मेरे पास क्या हो जाएगा CH3 का whole twice C plus is most stable then CH3 का whole twice CH plus then CH3 CH2 plus and last में आता है CH3 plus और आप ध्यान देंगे यही मैंने order inductive effect के case में भी explain किया था वहाँ पर हमने inductive effect के basis पे explain किया था यहाँ पर hyperconjugating structures के basis पे किया जाता है लेकिन अगर हमें explanation किसी carbon carbon का देना है तो मेरे पास जो dominating effect होता है वो hyperconjugating होता है answer हमें इसा hyperconjugation से देंगे जिस carbon carbon के पास जितने अधिक alpha hydrogen होंगे उस carbon carbon की अधिक stability होगी ना कि हमें inductive effect से answer देना होगा यह main important points है इसे आप अच्छे से note करें ठीक है बिड़ा screen shot लो इसका ले लिया चले आ गया ते second example इसी में कर देते हैं अब मैंने क्या कर दिया यहाँ पर free radicals बना लिया है यहाँ पर मैं क्या बनाने जा रहा हूँ free radicals बनाने जा रहा हूँ ठीक तो जो carbocatine की conditions थी बच्चों वही free radicals होई तो सबकुछ तो same हो जाएगा order of free radicals में क्या हो जाएगा बस हमारे पास यहाँ पर क्या हो जाएगा dot present होगा ठीक है ना positive charge की जगे क्या लिख लेंगा dot लिख लेंगा बाकि सबकुछ सेम होगा यह हो गया मेरे पास ठीक है एक्जाम्पल नमबर 3rd भी मैं सी पर और आपके सामने लिख देता हूँ क्या होगा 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 हो CH3, यह मेरे पास क्या है बिट्चों, A, यह क्या है B, यह क्या है C, यह क्या है D, और यह क्या है E, E मैं नीचे बना दे रहा हूँ, क्या लिख रहा हूँ, CH3, CH3, C double bond C, CH3 and CH3, ठीक, आप देखाँ, अगर अलकीन का केस आता है, और अलकीन को order of stability में अरेंज करना हो, अगर हमें अलकीन को order of stability में अरेंज करना है, तो भी हम लोग क्या देखेंगे, alpha hydrogen ही चेक करेंगे, अलकीन में कैसे देखे जाते हैं बेटा, carbon carbon double bond के बगल में carbon देखो, तो carbon carbon double bond के बगल में कोई alpha carbon नहीं, तो आप क्या लिखेंगे, no alpha hydrogen, इसके पास कोई alpha hydrogen नहीं है, ठीक है, अब यहाँ पर देखा, यह हमारे पास carbon carbon double bond, इसके ठीक बगल में क्या है बेटा, alpha carbon, इस alpha carbon पे कितने hydrogen, 3, तो इसके पास कितने हो गए बच्चो, 3 alpha hydrogen, कितने हो गए, 3, similarly यहाँ पर देखा, कितने आपको मिलने वाले हैं, 6 alpha hydrogen, यहाँ पर देखेंगे अगर आप, तो कितने मिलने वाले हैं, 9 alpha hydrogen, और अगर इधर देखते हैं आपके पास, तो कितने होने वाले हैं, 12 alpha hydrogen, कैसे, यह बेटा alpha carbon है, तो यह भी तो alpha carbon हुआ, ऐसा इस case में देखा जाए तो ये alpha carbon है, ये alpha carbon है, और ये alpha carbon है, यहाँ पर बच्चों, ये alpha carbon, ये alpha carbon, this one is alpha carbon, this one is alpha carbon, total कितने होगे मेरे पास, 12 होगे, अगर हमारे पास alpha hydrogen का number बढ़ा होगा, तो stability भी obviously बढ़ी होगी, तो मेरे पास order of stability क्या होई, A की सबसे कम, then B की, then C की, then D, then E, ठीक है, किस बेसे पे लिखा, hyperconjugation की बेसे पे, यानि की number of alpha hydrogen की बेसे पे मैंने ये किया हुआ है, number of alpha hydrogen की बेसे पे किया हुआ है, ये बढ़ा मैंने क्यास का लगा दिया, कार्बो काटाइन का पहले discuss कर दिया, यहाँ पे free radical का और alkene की order of stability भी explain कर दी, on the basis of hyperconjugation, किस के basis पे hyperconjugation, और hyperconjugation किस बेसे पे लिया जाएगा, number of alpha hydrogen, कैसे निकाले जाते है, alpha hydrogen, वो मैंने आपके सामने यहाँ पर explain किया हुआ है, ठीक है, आप इसका screenshot लीजे बच्छो, तो hyperconjugation से जो जुड़े हुए points थे, वो मैंने आपको अभी यहाँ पर explain कर दिया जाके, तो मेरा resonance effect complete हो गया, बच्छो, hyperconjugation effect भी complete हो चुका, inductive effect हम लोगा already complete कर चुके है, अब इन तीनो effect का हम लोग miscellaneous examples करेंगे, जहाँ पर किस तरह से हमें questions को solve करना होगा जाके है, ठीक है?